अ, अभी हमारे साथ रातों रात वायरल हुई सलोनी है अपनी स्कूल में एक गाना गाती हैं। अ, सोशल इशू पे वो गाना होता है जिसके बाद इनको खूब पसंद किया जाने लग जाता है। तेजी से इनका वीडियो वायरल होता है और आज ही पटना में आई हुई हैं। इनका आज एक गाना का रिकॉर्डिंग था। अ, मनीष कश्यप भैया अभी हमारे साथ हैं और मनीष कश्यप भैया इस बच्ची को एक मोबाइल दे रहे हैं। क्यों मोबाइल दे रहे हैं भाई?
किस्मत बदले आजकल तो डिजिटल ज़माना है। मोदी जी भी कहते हैं डिजिटल डिजिटल। नीतीश कुमार जी भी ट्विटर पे हैं ही।
हाँ हाँ।
बिहार का हर एक मंत्री हर एक नेता है ही। और ये वायरल भी हुई है मोबाइल के ही वजह से। अगर मोबाइल नहीं होता तो शायद ये वायरल नहीं होती। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि इसके पास मोबाइल नहीं है।
हम्म हम्म। सर ने किया।
इसके जो प्रधानाध्यापक हैं इन्होंने वीडियो बनाया उसे डाला और मैं बिहार के तमाम मीडिया वालों को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन लोगों ने इस हाँ इस बच्ची का वीडियो जो है अपने अपने चैनलों पे डाला।
जी। इनको वायरल हम्म
सभी को धन्य सभी धन्यवाद के पात्र हैं।
हम्म हम्म
स्कूल में इन्होंने डाला उसके बाद से ये चितरंजन भाई पहुंचते हैं और जब मैं इंटरव्यू ले रहा था तो इससे पूछा कि तुम्हारे पास मोबाइल है? तो ये बोलती है नहीं मेरे पास नहीं है।
हम्म
हालांकि इसके भाई के पास होगा नहीं होगा वो अलग बात है, लेकिन इसके पास जियो फ़ोन है। जियो फ़ोन है ना घर पे, जियो फ़ोन।
हम्म हम्म
और सर जो है वो स्कूल में जब जाती थी तो रिकॉर्ड करते थे।
हम्म।
तो मुझे लगा कि कुछ मदद करना चाहिए तो मैंने मदद किया।
चलिए इसलिए पहले मेरे तरफ से भी आपको बहुत धन्यवाद रहेगा क्योंकि आपने इस बच्ची को कौन सा मोबाइल मिला है बाबू जरा दिखाओ। अरे वाह सैमसंग का मोबाइल जो है आ, इस बच्ची को ए ट्वेंटी थ्री है और कवर वगैरह लगा के जो है भैया ने चमचमा के इस मोबाइल को जो है सलोनी के हाँ हाँ चमचमाता हुआ मोबाइल <laughs> सलोनी के हाथ में मिल गया।
ए ए ए ए ट्वेंटी थ्री है। हाँ।
क्या करना है बाबू इस मोबाइल से अब?
अपना किस्मत बदलेंगे सर।
अपना किस्मत बदलना है।
हाँ।
अरे वाह तो तगड़ा जवाब दे रही है बच्ची किस्मत बदलना।
हाँ ब, हाँ बदल सकते हैं ना, क्यों नहीं बदल सकते? देखिए भगवान ने अगर आपको धरती पे भेजा है और आप सक्षम हैं और भगवान के द्वारा कुछ अधूरा काम रह जाता है उसे अगर आप पूरा करते हैं तो आपके रास्ते में जो है ना सहायक के रूप में भगवान खड़े हो जाते हैं और आपको मंजिल तक पहुंचाते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अगर आप सक्षम हैं, हम सक्षम हैं, सर सक्षम है, सर सक्षम नहीं होते, प्रधानाध्यापक नहीं होते तो इस बच्ची का वीडियो नहीं बना पाते।
नहीं बनता।
ये अगर मीडिया वाले नहीं होते तो बच्ची का वीडियो नहीं बनाते। लाइव सिटीज़ जो अपना बिहार का जो है सबसे पुराना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, हम लोगों से बहुत पुराना है, हम लोग तो बहुत सीखते हैं ज्ञानेश्वर जी से, और उनके चैनल पे इस बच्ची का वीडियो जो है पंद्रह मिलियन गया है।
बिल्कुल। पंद्रह मिलियन गया हमने देखा।
अगर वो नहीं डाले होते तो सबको धन्यवाद, सबको ये चीज़ें हैं।
सबको धन्यवाद।
और हम लोगों से जितना हुआ उतना हम लोग किए हैं बस।
हम्म।
हाँ।
तो आ, सर अब आपको कैसा लग रहा है क्योंकि आपकी छात्रा है और एक गुरु के लिए एक शिष्य का जो है यही सपना होता है गुरु का कि शिष्य जो है वो कामयाब हो जाए। कामयाब होती हुई दिख रही है सलोनी जो है काफ़ी फेमस हो गई है अब तो मोबाइल मिल गया है पटना में पिछले दो घंटा से आप हैं। आ, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ और ख़ास करके बच्ची की मदद के लिए मुझे जहाँ भी जाना पड़े मैं हमेशा तैयार रहूँगा।
हम्म। हम्म।
और आज कश्यप जी से मुलाकात सोचे थे हम, लेकिन हो जाएगा ये नहीं सोचे थे।
अच्छा सोचे थे आप? हाँ।
अच्छा लगा।
<laughs> अच्छा सोचे थे तो पहले से क्या उम्मीद था इनसे और मिलने के बाद इनका एक कैसा आपका व्यक्तित्व लगा?
अच्छा लगा। बहुत अच्छा व्यक्तित्व, वो पहले से मालूम था कि ऐसे अच्छे एक व्यक्ति हैं, अच्छे पत्रकार हैं।
हाँ।
पता है हम लोग जो है सिर्फ और सिर्फ गलत लोगों के लिए रूड हैं।
रूड है।
हम लोग दिल से बहुत सॉफ्ट हैं।
हम्म।
अब अब कहीं गलत हो रहा है वहाँ पे अगर टाइट तरीके से बात नहीं करेंगे, वहाँ पे गलतियों को सही ढंग से नहीं दिखाएँगे तो कहाँ से सुधार होगा?
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे हम लोगों को मजबूरी वश जो है वैसे उल्टे सीधे सवाल, टाइट सवाल पूछना पड़ता है। बाकी हम लोगों से जितना हो रहा है मदद कर रहे हैं। इसके पहले दीपक रिक्शा वाले का मोबाइल मैंने इसी इस इसी दुकान से लिया था मैं।
यही दिमाग में जो है जेह ये जेहन में चल रहा है भैया, यहाँ रोकना चाहेंगे, माफ़ी चाहेंगे कि कहीं ना कहीं जहाँ मदद किया जाता है आपके द्वारा या हम लोगों के द्वारा, वहाँ कई लोग जो है टंग खिंचवा गैंग आ जाते हैं।
छोड़िए, दीपक रिक्शा वाले का भविष्य बदल गया ना, वो अपनी बहन का शादी अच्छे ढंग से कर लिए ना, बहन का शादी हो गया ना उनका, आज वो नोन चेहरा है ना।
हाँ हाँ। हाँ। हो गया हो गया हो गया। बिल्कुल।
अब अब मोबाइल दिया हूँ, अब वो अपना टैलेंट दिखाए वहाँ पे आगे बढ़े।
हम्म।
कंट्रोवर्सी के बाद मैं उनसे कभी मिलने नहीं गया, क्योंकि कंट्रोवर्सी, हम लोग भी थोड़ा सा इंसान है, हम लोग भी टूट जाते हैं कभी कभी। उम्मीद है कि इस बच्ची के नाम पे कोई कंट्रोवर्सी ना करे और इस बच्ची को आगे बढ़ाने का प्रयास करे।
नाम पे नहीं होगा। बिल्कुल। बिल्कुल, ये उम्मीद है कि बिहार का हर एक सोशल एक्टिविस्ट, हर एक वीडियो क्रिएटर इस बच्ची को निगेटिव हम्म।
इसी बच्ची इसी बच्ची को नहीं, और भी बहुत सारे टैलेंटेड लोग हैं बिहार में, उनको सपोर्ट करें, उनको उभारें।
हम्म।
मान लीजिए कि अब इसी वीडियो में, आप ही के वीडियो में लोग कमेंट करेंगे, एक एक लड़की लड़की के काहे दलो ह तू, और लड़की मतलब और भी बच्ची है ना बिहार में।
हम्म
यार भाई हम इतना ही कैपेबल हैं, इतना ही सक्षम है, हम इसी को दे सकते हैं जिनको कुछ सही है कि नहीं है।
जो सामने आया उनको दिए।
कुछ लोगों को आप लोग मदद कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ सर,
बिल्कुल बिल्कुल। आ, जी।
विशेष रूप से पता चला था कि सर बुलाए हैं तो हम आए, लेकिन अब आगे से बच्ची के विशेष रूप पर पढ़ाई पर मेन फोकस होगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो जो है मेन फोकस पढ़ाई पर अब होगा।
अच्छा, सरकारी लाभ अभी मिला है कि नहीं कुछ?
जी। नहीं, डीएम साहब आश्वासन दिए हैं।
डी साहब
हाँ, प्रक्रिया चालू है।
रोहतास के डीएम बहुत अच्छे हैं, वो वो अच्छे हैं। और हम लोगों ने सुना है उनके बारे में। आ, मेरे अंदर भी बहुत सारा नकारात्मक सवाल है इस बच्ची के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ों को क्यों करेंगे भाई, पॉजिटिव चीज़ों को करके जो है इसको आगे बढ़ा देंगे।
बिल्कुल। हम्म। नहीं किया जाए। आगे बढ़ाना है, बिल्कुल।
आ, रोहतास के डीएम साहब जो है इस बच्ची को कॉपरेट किए हैं और अच्छा लगा।
हम्म।
इस प्रकार का इनिशिएट हर डीएम को लेना चाहिए। जिला जिला में अगर मान लीजिए कि एक महीना में पांच गो बच्चे का किस्मत अगर उस जिला का डीएम बदले, सिर्फ पांच बच्चे का किस्मत, तो 500 बच्चे अपने हिम्मत और हौसला से बदल देंगे। होड़ मच जाएगा कि हमें भी मौका मिल सकता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद रोहतास के डीएम साहब जो इस बच्ची को जो है एक दिन के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी आपने बनाया।
मिल सकता है।
अगर आप नहीं चाहते तो नहीं बनती।
नहीं बनती।
हाँ,
अच्छा बाबू, तुम्हारे जीवन में क्या कुछ परिवर्तन अभी दिख रहा है? क्योंकि इधर दस दिनों में तो काफी कुछ जो है जीवन बदल गया है आपका।
मेरे जीवन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुआ था।
हाँ।
मैं तो कभी पटना आई नहीं थी, इस बार मैं पहली बार आ रही हूँ।
हाँ।
और <clears throat> हमारे ज़िला के शिक्षा पदाधिकारी बहुत अच्छे हैं और सब बहुत अच्छे हैं वहाँ के।
हम्म। हम्म।
और हाँ और हमारे गाँव के जो मुखिया जी हैं वो भी बहुत अच्छे हैं।
सब लोगों से कोऑपरेशन मिल रहा है। हाँ। हम्म। हम्म।
हमको बोले थे कॉलोनी देने के लिए कि मार्च तक मिलेगा और मुझे पता है, मुझे आशा है कि ज़रूर वो देंगे।
हम्म।
नहीं देंगे तो हम लोग हैं।
हाँ, हम लोग हैं।
देंगे ही उम्मीद है कि देंगे। आ, बाकी पिताजी क्या करते हैं आपके?
वीडियो में प्रॉमिस किए हैं।
मजदूरी करते हैं।
मजदूरी करते हैं और माताजी गृहिणी होंगी तो घर का सारा जो है पिताजी ही देखते हैं खर्च वर्च।
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा तो आगे क्या बनना है आपको अब?
पढ़ेंगे लिखेंगे और सिंगर भी बनेंगे।
अच्छा सिंगर भी बनना है और पढ़ाई भी चालू रखना है।
हाँ।
चलिए उम्मीद है कि इस नए मोबाइल से जल्दी से आप यूट्यूब चैनल बना ले और खुद का वीडियो अपने स्कूल का वीडियो पॉजिटिव वे में डाल के एक अच्छा संदेश दे लोगों को। जो है आज सलोनी पटना आई हुई थी आज गाने का शूटिंग हुआ है और आप लोगों का समर्थन रहा आप लोगों का प्यार रहा आप लोगों का सपोर्ट रहा तो बहुत जल्दी सलोनी को आप और बड़े प्लेटफॉर्म पे आप लोग देख सकते हैं।
हाँ।
और ऐसे एक ही सलोनी नहीं इसको देख के हज़ारों गरीब की बच्ची जो है आगे बढ़ने का प्रयास करेगी।
हाँ।
उन्हें भी लगेगा कि हम कुछ अच्छा करेंगे तो बहुत सारे लोग हमारे साथ खड़े हो जाएँगे। इसलिए एक बच्चे का मदद करना ज़रूरी होता है। लोग कहते
जैसे अभी हाल फ़िलहाल में एक छोटा बच्चा था आप राकेश जी तो दिखा रहे थे आप ही गए थे हम वहाँ नहीं जा पाए।
हाँ हाँ।
चलिए तो बाकी धन्यवाद रहेगा सलोनी वीडियो के अंत में। मनीष भैया के लिए क्या कहना चाहोगे? आप आई थी कि किसी तरह भैया से मिलना है अब आपको एक उपहार भी मिल गया है।
मैं मनीष भैया को बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ।
हाँ।
मैं कभी सब
अच्छा इनके बारे में पहले से जानती थी?
हाँ जानते थे लेकिन कभी सोचा ना था कि इतनी जल्दी इनसे मुलाकात हो जाएगी।
अच्छा। हाँ हो गई मुलाकात आज।
हाँ।
चलिए तो मनीष भैया जो चाहते हैं वो आप करें और जीवन में अपना आगे बढ़े तरक्की करें हम सबका नाम रोशन करें। बाकी वीडियो देखने वाले तमाम लोगों से आग्रह होगा कि ऐसे चीज़ों को जो है शेयर करना सीखे। निगेटिव चीज़ों से बच के पॉजिटिव चीज़ों को जो है जब आगे बढ़ाइएगा तभी समाज में परिवर्तन होगा। धन्यवाद रहेगा वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। शुक्रिया।